जब आपके पास टाइम कम हो और बच्चों को टिफ़िन में देना हो कुछ उनकी पसंदीदा रेसिपी तो आप इसे फटाफट बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, बच्चे खुश हो जाएँगे, पिज़्ज़ा बर्गर की डिमांड ही नहीं करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए एक बोल में हमने लिया आधा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, आधा बारीक कटा हुआ प्याज, आधा बारीक कटा हुआ टमाटर, बारीक कटी हुई गाजर, कॉर्न, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, काली मिर्च का पाउडर डाल करके इन सारी चीज़ों को मिला लेंगे। फिर हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच के जितना मोजरेला चीज़ डाल देंगे। आप चाहें तो प्रोसेस चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे रख देते हैं साइड में, अभी इसमें नमक नहीं डाला है। अब आपको लेना है कोई बर्गर बन। ये देखिए छोटा बड़ा आप कोई सा भी ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो, और इसे इस तरीके से चाकू से कट मार लीजिए। इतना कट लगाना है कि नीचे से ये अलग नहीं होना चाहिए, यानी कि जुड़ा रहना चाहिए। अब इसे घुमा करके भी हम इसे इस तरह से भी इसमें बढ़िया से कट लगा देंगे और थोड़ा गहराई से कट लगाएंगे, लेकिन नीचे तक नहीं काटना है, इस बात का ध्यान रखें। ये देखिए इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने इसमें कट लगा दिए हैं। ये देखिए कितने सारे इसमें कट लग गए हैं। और अभी हम इसमें जो फिलिंग डालेंगे ना वो बहुत ही टेस्टी होगी। बच्चे तो पूरा टिफ़िन चट करके आएंगे और घर आकर भी इसी की डिमांड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये जो हमने स्टफिंग तैयार की है, अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। चीज़ की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे मेयोनीज और अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स बढ़िया से मैंने इसे मिला दिया है। और अब हमने ये जो फिलिंग तैयार की है वो हमें इसके अंदर डालना है। ये देखिए इस तरह से इसे थोड़ा फैलाइए और इन कट्स के बीच में हमें ये स्टफिंग अच्छे से फिल कर देनी है। तो बढ़िया से दबा दबा के भर दीजिए। इसी बहाने से बच्चे सब्जियां भी खूब सारी खा लेंगे। ये देखिए तो मैं तो इसे हाथ से इस तरीके से एक एक परत को ऐसे खोल करके इसमें फिल कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा स्टफिंग डाल सकते हैं। ये देखिए बढ़िया से टॉपिंग इसमें मैंने फिल कर दी है, आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा चीज़ ग्रेट करके और डाल देंगे। तो बस इसे ऐसे ग्रेट कर दीजिए। चीज़ जितनी मर्ज़ी चाहे उतना डाल सकते हैं। भाई बच्चे रोज़ टिफ़िन में सब्जी रोटी सब्जी पराठा तो ले ही जाते हैं, कभी-कभी तो कुछ फास्ट फूड जंक फूड भी चलता है ना, तो आप ये बना के दे सकते हैं। टाइम भी कम लगता है और बहुत टेस्टी लगता है। पैन में डालेंगे थोड़ा सा घी और बस फैला देंगे। फिर हम अपना ये बन इसमें रख देंगे, ढक करके इसे चीज़ के मेल्ट होने तक पका लेना है। देखिए एकदम धीमी धीमी आंच में इसे पकने दीजिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं चीज़ बढ़िया से मेल्ट हो चुकी है, नीचे से ये बढ़िया क्रिस्प हो चुका है और ये बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी बनके तैयार है। थोड़ा सा इसे गार्निश कर देते हैं, चिली फ्लेक्स डाल देंगे, थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल देंगे और ये बहुत ही मज़ेदार सी हमारी ये tiffin recipe बनके तैयार है। ऊपर से थोड़ा सा टोमेटो केचप डाल दीजिए। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना देखने में, कलरफुल, बहुत ही टेस्टी है। बच्चे pizza Burger की डिमांड ही नहीं करेंगे जब आप उन्हें घर पर ही इस तरीके से ये बना के खिलाओगे। तो ये देखने में जितना बढ़िया लग रहा है, खाने में बहुत टेस्टी है और बनाना बहुत ही आसान है, फटाफट आप बना सकते हैं। तो रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में।